हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल the real report में। आज हम बात करेंगे फ्रेंड्स हरड़ के बारे में। हरड़ के फायदे क्या है, हरड़ का सेवन से क्या लाभ होते हैं और क्या क्या बीमारी में ये छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो में हम आपको हरड़ के फायदे बताएंगे। फ्रेंड्स, हरड़ एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है जो कि शरीर के लिए कई प्रकार के काम करती है। ये एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर है और इसका एंटीबैक्टीरियल गुण शरीर को कई संक्रमण रोगों से बचाने में मदद करता है। इसके अलावा पेट की कई समस्या के लिए ये रामबाण इलाज के रूप में काम करता है और पेट दर्द, कब्ज और नाभि के दर्द में बचाव में मदद करता है। हरड़ की एक खास बात यह है कि आप इसे रोज ले सकते हैं, बस ध्यान रखें कि आधा चम्मच ही लेना है। फ्रेंड्स, हरड़ के क्या क्या फायदे हैं। पाचन तंत्र के लिए फायदेमंद, दस्त, पेट फूलना, पौष्टिक अल्सर, गैस्ट्रोओसोफेगल रिफ्लक्स रोग, अपच, कब्ज की समस्या, पेट फूलना और पेट दर्द जैसे जठरांत्र संबंधी विकास के लिए श्रृंखला का इलाज करने के लिए पारंपरिक उपाय है। इसकी कार्मिनेटिव प्रकृति पेट और आंत में भोजन के कणों में तोड़ने में मदद करती है और डाइजेस्टिव एंजाइम्स में प्रोडक्ट को बढ़ाती है। इस तरह आंतों के माध्यम में आवश्यक पोषक तत्वों के अवशोषण को बढ़ाती है। यह पेट की गैस को खत्म में करने में मदद करता है और बदले में सूजन और गैस के कारण होने वाले ऐंठन को भी कम करता है। गठिया के इलाज में ये रामबाण इलाज है। गठिया की समस्या के हरड़ का सेवन बहुत ही फायदेमंद है। हरड़ अपने वाल संतुलन गुण के कारण जोड़ों के दर्द को प्रबलित करने और उत्तर को मांसपेशियों और हड्डियों के लंबी उम्र को बढ़ाने में मदद करता है। वात संतुलन प्रभाव के लिए हरड़ घी के साथ ले सकते हैं। फ्रेंड्स, हरड़ डायबिटीज में भी बहुत फायदेमंद है। हरड़ का हाइपोग्लाइकेमिक गुण शरीर के ब्लड शुगर के स्तर को कम करने में महत्व भूमिका निभाता है। इस चमत्कारिक फल को लेने में अग्नाशय की कोशिका को इस संतुलित का उत्पादन सक्रिय हो जाता है। यह स्टार्च के ग्लूकोज के टूटने को कम करने में मदद करता है। इसलिए haritaki powder का नियमित उपयोग ब्लड शर्करा के स्तर को प्रभावी ढंग से कम करता है और मधुमेह के विभिन्न लक्षणों जैसे बार बार पेशाब आना, अत्यधिक प्यास लगना, वजन कम होना आदि के राहत देता है। दिल की सेहत के लिए भी हरड़ बहुत फायदेमंद है। तेज धड़कन और हाई बी पी के पीड़ित रोगियों के लिए बेहद फायदेमंद है। यह हृदय की मांसपेशियों को मजबूत करने में, खून में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में, लिपिड के निर्माण को रोकने में अत्यधिक महत्व रखता है, जो बदले थे एथेरोस्क्लेरोसिस, दिल के दौरे, दिल के ब्लॉकेज, खून के थक्के यानी कि क्लोटिंग आदि के जोखिम को कम करता है।
यह आंखों के लिए भी बहुत फायदेमंद है। आंखों की कई समस्या के लिए हरड़ बहुत फायदेमंद है, जैसे कि ड्राई आई की समस्या हो कम करता है, आंखों से पानी आना, आंखों में सूजन और संक्रमण को रोकना। इसलिए सूखे हरड़ को चाय में उबालकर और बाद में ठंडा करके आई वॉश या क्लींजर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपके जानकारी के लिए मैं बता दूं कि हरड़ ब्रेन बूस्टर के लिए भी बहुत फायदेमंद है। हरड़ के एक एंटीऑक्सीडेंट ब्रेन बूस्टर की तरह काम करते हैं। हरड़ के फल, पत्ते और छाल अपने फेनोलिक यौगिक के कारण शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट लाभ प्रदर्शित करते हैं। हरड़ का अर्क केवल मुक्त कणों को बाधित करता है, बल्कि शरीर में ऑक्सीकरण एंजाइम को भी रोकता है। यह शरीर के सूजन को कम करने में मदद करता है। इससे मस्तिष्क स्वस्थ रहता है और इससे काम काज तेजी से बढ़ता है। हरड़ फेफड़ों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। हरड़ का एंटीबैक्टीरियल और एंटीबायोटिक गुण अस्थमा को रोकने में मदद करता है। यह सामान्य सर्दी, खांसी और फ्लू, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा आदि जैसी विभिन्न श्वसन समस्या के इलाज में उच्च महत्व रखता है। यह कफ को पतला और ढीली भी करता है और इसे बाहर निकालने में मदद करता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, ये छाती और नाक भीतर श्वास को आसान बनाता है और शरीर को बलगम से छुटकारा पाने में मदद करता है। इस जड़ी बूटी को दैनिक सेवन फेफड़ों के ऊतकों को मजबूत करता है और फेफड़ों के स्वास्थ्य को बढ़ाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं फ्रेंड्स कि ये स्किन के लिए भी बहुत ही फायदेमंद है। Vitamin C, magnesium, potassium, iron और कॉपर जैसे शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट और पोषक तत्वों की प्रचुरता इसे स्किन केयर उत्पादकों का परफेक्ट एंटीबायोटिक बनाता है। यह प्रभावी रूप से शरीर को मुक्त कणों में हटाता है और ऑक्सीडेटिव क्षति को कम करता है। एक प्राकृतिक टोनर होने के नाते यह त्वचा की आंतरिक परतों के पदार्थ को बाहर निकालता है, समग्र त्वचा के स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है और विभिन्न त्वचा संक्रमण जैसे मुहासे, फूली, चकत्ते, फोड़े आदि का इलाज करता है। इसके अलावा ये बालों के लिए भी बहुत फायदेमंद है। बालों के स्वास्थ्य के सुधार लाने में हरड़ आपकी काफी मदद करता है। एक डेंड्रफ, खुजली और बालों के झड़ने जैसे स्कैल्प इन्फेक्शन जो इलाज के लिए उपयोगी है। इससे पानी का इस्तेमाल करके ये बालों में रोम को साफ करता है, गंदगी और अशुद्धियों को छुटकारा दिलाता है और बालों के विकास को बढ़ा देता है। यह उन्हें जड़ों मजबूत करता है, बालों को टूटने और झड़ने से भी रोकता है और रेशमी मुलायम चिकनों बालों को प्रदान करता है।
फ्रेंड्स, हरड़ काफ़ी बीमारियों को ठीक करने में बहुत ही फायदेमंद है। हरड़ पुरुषों और महिलाओं दोनों के यौन स्वास्थ्य को बढ़ावा देने में बेहद फायदेमंद होता है। यह मानसिक तनाव और चिंता को कम करने में मदद करता है और कामेच्छा बढ़ाने के लिए हार्मोन को उत्तेजित करता है। यह पुरुष और महिला प्रजनन क्षमता को सुधार करता है, कई प्रजनन मुद्दों का इलाज करता है और पुरुषों पुरुष और सहन शक्ति को बढ़ावा देता है। फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपको हरड़ लेना कैसे है। जैसे कि आपने खाना खाया, खाना खाने के पंद्रह मिनट बाद आधा चम्मच आपको गुनगुना पानी के साथ सुबह शाम इसको लेना है, इसका सेवन करना है। इससे आपको बहुत ही लाभ होगा। ये कई बीमारियों में बहुत ही लाभ करता है। रोज आधा चम्मच हरड़ को सेवन करने में शरीर को बहुत ही फायदे मिलते हैं, कई बीमारियों का छुटकारा भी मिलता है। जैसे कि पेट की समस्या हो गई तो आप सुबह खाली पेट हरड़ को ले सकते हैं दूध में मिला के आधा चम्मच। अगर ये बीमारी हर किसी को नहीं होती, हर किसी को अलग अलग बीमारी का वो रहता है, तो रोज आप खाना खाने के बाद आधा आधा चम्मच गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। अगर दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए।